मैं ARVIND SHARMA, Ambika classes Udaipur. बच्चों आज मैं आपको मैथमेटिक्स का ऐसा टॉपिक कवर कराने जा रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट और ऐसा कोई एग्जाम आज तक हुआ ही नहीं जिसमें उसकी क्वेश्चन नहीं आए। ये टॉपिक का नाम है बच्चों simplification, और simplification की मेरे 15 घंटे की क्लास आने वाली है। आज फर्स्ट वीडियो में स्टार्ट कर रहा हूं, फर्स्ट लेक्चर में स्टार्ट कर रहा हूं और आपको बेसिक कंसेप्ट समझा रहा हूं। वो बेसिक कंसेप्ट क्या है? वो बेसिक कंसेप्ट है BODMAS का, कि BODMAS होता क्या है, BODMAS कैसे काम करता है। देखो बच्चों, अपन आगे बढ़ते हैं तो देखिए तो BODMAS क्या होता है। सबसे पहले देखिए BODMAS क्या होता है। बी का मतलब होता है बच्चों ब्रेसेज। आपके दिमाग में ये लाइए BODMAS क्या यूज आता है। BODMAS किसी भी मैथमेटिकल प्रॉब्लम को सोल्व करने के काम में आता है। कोई मैथमेटिकल प्रॉब्लम है जिसमें प्लस भी है, मल्टीप्लाई भी है, डिवाइड भी है, ऑफ भी है, बहुत सारे ऑपरेशन अगर एक साथ है तो BODMAS क्या करता है, अपन को यह बताता है कि पहले कौन सोल्व होगा, फिर कौन सोल्व होगा, उसके बाद कौन सोल्व होगा। एक सीरियल वाइज जमाने का काम करता है BODMAS. बच्चों आज अपन प्रैक्टिस जो करेंगे वो BODMAS की करेंगे। simplification बहुत इजी टॉपिक है बच्चों, और मैं जीरो लेवल से स्टार्ट करके हाईएस्ट लेवल तक लेके जाऊंगा, हाईएस्ट लेवल तक लेके जाऊंगा। आपको अच्छा लगे इसलिए मैं नहीं पढ़ाऊंगा, आपको सब कुछ आए उसके हिसाब से मैं पढ़ाऊंगा आपको। बच्चों अपने टॉपिक का नाम है BODMAS, और BODMAS की फुल फॉर्म है बी का मतलब ब्रेसेज, क्लियर, ओ का मतलब बच्चों होता है ऑफ, और डी का मतलब होता है डिवाइड। इनकी फुल फॉर्म को समझो, डिवाइड। एम का मतलब होता है बच्चों मल्टीप्लाई, और ए का मतलब बच्चों एडिशन होता है यानी जोड़ना, और एस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन। बच्चों आप अच्छी तरीके से सुनना मेरे को 5 मिनट के लिए। ब्रेसेस सबसे पहले सोल्व होगा, उसके बाद ऑफ सोल्व होगा, उसके बाद डिवाइड सोल्व होगा, उसके बाद मल्टीप्लाई। और बच्चों एडिशन और सब्ट्रैक्शन को एक साथ भी ले सकते हो आप, एडिशन और सब्ट्रैक्शन को एक साथ भी ले सकते हो। मैं आपको फिर क्लियर कर देता हूं, ये BODMAS टॉपिक हर एक एग्जाम में आएगा, ये रिट में भी आएगा, तो ये बैंक में भी आएगा, ये ssc में भी आएगा, मतलब कोई भी एग्जाम दे लीजिए आप, सीडीएस है वगैरह वगैरह, कोई भी एग्जाम दे लीजिए, किसी में ऐसा कोई पेपर आज तक बना ही नहीं है कि उसमें BODMAS का क्वेश्चन नहीं मिला हो, मिलेगा। बी का मतलब ब्रेसेज, ओ का मतलब ऑफ होता है, डी का मतलब डिवाइड, एम का मतलब मल्टीप्लाई, ए का मतलब एडिशन, और एस का मतलब क्या है बच्चों, सब्ट्रैक्शन।
तो बच्चों पहले ब्रेसेस सोल्व होता है, उसके बाद ऑफ सोल्व होता है, उसके बाद डिवाइड, उसके बाद मल्टीप्लाई, उसके बाद एडिशन और सब्ट्रैक्शन। हाँ इतना मैं कह रहा हूं, इन दोनों को में से किसी को भी पहले सोल्व कर लीजिए, एडिशन सब्ट्रैक्शन में से किसी को भी पहले सोल्व कर लीजिए। बच्चों अब तक का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, BODMAS दिमाग में रखना। अब बच्चों सुनो, हर चीज को समझना। मैंने लिखा 15 डिवाइड बाई 3, इसका क्या मतलब है? तो बच्चों 15 के नीचे 3 आएगा और बच्चों इसका आंसर कितना आ जाएगा 5। बिल्कुल जीरो लेवल से चल रहा हूं, मेरे को मैं तो ये सोच के चल रहा हूं कि आपको कुछ आता ही नहीं है। 15 डिवाइड बाई 3, इसका मतलब 15 के नीचे कितना आ जाएगा बच्चों 3, और ये कितना आ जाएगा 5। और बच्चों अगर मैं ये लिखता हूं 15 डिवाइड बाई 3 डिवाइड बाई 5, याद रखना इसका मतलब यह है कि अगर दोनों डिवाइड एक साथ आए बच्चों, अगर दोनों डिवाइड एक साथ आए, दोनों ही डिवाइड है, यहाँ तो एक ही डिवाइड था 15 डिवाइड बाई 3, ऐसे लिखेंगे 5 आ जाएगा। अगर दो डिवाइड है दोनों एक साथ आए तो बच्चों पहले इधर से इधर सोल्व होगा। याद रखना 15 डिवाइड बाई 3 कितना आएगा 5, ये 5 आएगा, फिर 5 डिवाइड बाई 5 बच्चों कितना आएगा 1। ये कैसे किया ये समझ में आ जाना चाहिए बच्चों। पहले 15 को 3 से डिवाइड किया 5 आ गया, फिर 5 को 5 से डिवाइड किया तो कितना आ गया 1। बच्चों इसका दूसरा तरीका देखिए, जब भी कंटिन्यूअस डिवाइड हो तो फर्स्ट को ऊपर लिख दीजिए 15, बाकी जितने भी डेटा है उन सबको नीचे लिखना है, 3 भी नीचे आ जाएगा और 5 भी नीचे आ जाएगा। बच्चों याद रखिए 15 डिवाइड बाई 3 डिवाइड बाई 5, तो एक तरीका तो ये है पहले इसको डिवाइड कीजिए 5, फिर इसको डिवाइड कीजिए तो कितना आ गया 1। एक तरीका ये जो सबसे फर्स्ट है उसको ऊपर लिख दीजिए और जितने भी पीछे आ रहे हैं डिवाइड उनको नीचे लिख दीजिए। तो बच्चों क्या बन गया 15 डिवाइड बाई 15 कितना आ जाएगा 1, क्योंकि नीचे भी 15 ऊपर भी 15 है, 15 डिवाइड बाई 15 कितना आ गया 1। अब तक का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा बच्चों। अब बच्चों मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं, समझना ये दिमाग में क्लियर कर लीजिए। फर्स्ट कंसेप्ट आपके क्लियर होना चाहिए, सेकंड कंसेप्ट आपके क्लियर होना चाहिए। ये तो एक ही डिवाइड था या दो डिवाइड था, तो एक तरीका ये है पहले इधर से चलो, दोनों ही डिवाइड है तो तुम ये तो बोल ही नहीं सकते पहले क्या सोल्व होगा फिर क्या सोल्व होगा। तो बच्चों 15 डिवाइड बाई 3 कितना 5 डिवाइड बाई 5 कितना आ गया 1, और इसको भी सोल्व करोगे 15 डिवाइड बाई 15 कितना आएगा बच्चों 1। क्लियर? दोनों तरीके हैं, जैसे करना चाहो वैसे कर लो। अब थोड़ा सा अपन आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगर मैं ये लिखूं 15 डिवाइड बाई 3 ओ 5, ओ का मतलब का होता है। अगर तुम्हारे हिंदी मीडियम में क्वेश्चन लिखा हुआ आएगा तो ऐसे लिखा हुआ आएगा 15 डिवाइड बाई 3 का 5।
बच्चों इनको समझना आप। बच्चों एक बार बताइए, ये डिवाइड है, ये ऑफ है। जब भी दो ऑपरेशन एक साथ आते हैं किसी भी मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के अंदर, तो याद रखिए BODMAS आपके दिमाग में आना चाहिए। बच्चों मेरे दिमाग में BODMAS आ चुका है। आप बताइए BODMAS को गौर से देखिए, BODMAS में क्या आपको मैसेज दिख रहा है? यहाँ पर नहीं दिख रहा। क्या ऑफ दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है। तो पहले ऑफ ही सोल्व होगा बच्चों। अब क्वेश्चन ये है सर ऑफ होता क्या है? जैसे मैंने लिखा 3 o 5, 3 o 5 बोलो चाहे 3 का 5 बोलो, 3 का 5 बोलो, एक ही बात है। इसका मतलब भी गुणा ही होता है बच्चों, दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे। 3 इंटू 5 एक तरीके से ये 15 ही है। लेकिन याद रखना ओ फॉर मल्टीप्लाई में से, ओ फॉर मल्टीप्लाई में से, ओ फॉर मल्टीप्लाई में से ओ पहले सोल्व होगा। ऑफ का मतलब बच्चों गुणा ही होता है। 3 o 5 कितना हो गया बच्चों? 15। 3 का 5 बच्चों, 3 का 5 ये भी क्या हो गया बच्चों? 15। बच्चों ये ऑफ क्यों काम में आया तो समझना, 15% ऑफ, 15% ऑफ 20 लिखते हैं अपन। तो बच्चों आप सबको पता है 15 नीचे कितना हो गया 100 ऑफ 20। बच्चों ये 5 टाइम्स कटेगा, कितना आंसर आ जाएगा 3। तो ऑफ क्या होता है समझ आ गया होगा। 15% ऑफ 20, 15% ऑफ 20, 15 अपॉन 100 इंटू 20। परसेंट हटाते हैं तो नीचे 100 लगता है। बिल्कुल जीरो लेवल से ले रहा हूं, हर चीज समझाता हुआ चल रहा हूं। और मेरे को नहीं लगता इस ब्रह्मांड में कोई किताब है जिसका क्वेश्चन मैं नहीं लूंगा बोर्ड पे, सारे क्वेश्चन लूंगा, लेकिन पहले जीरो लेवल से स्टार्ट कर रहा हूं। 15% ऑफ 20, 15 अपॉन 100 इंटू 20, 5 टाइम कटा, कितना आंसर आ गया बच्चों? 3। अब यहां पर आइए अपने क्वेश्चन के ऊपर। बच्चों देखिए जो मैंने समझा है उसका मतलब समझो, ऑफ का मतलब भी गुणा ही होता है एक तरीके से। बच्चों क्लियर? ऑफ कहां काम आता है मैंने बताने की कोशिश की। 3/5 ऑफ, 15% ऑफ, बच्चों क्लियर? तो ये ऑफ का मतलब भी गुणा ही होता है और ये कैसे काम आता है ये मैंने समझाया। अब बच्चों यहां पर आइए, पहले डिवाइड सोल्व होगा या ऑफ सोल्व होगा। बहुत सारे बच्चे सीरियल वाइज चलते हैं, मान लो उनको BODMAS यूज ही करना नहीं है, तो बच्चों वो पहले ये सोल्व कर लेते हैं, यानी 15 को किससे डिवाइड करते 3 से। अभी बताया था डिवाइड का मतलब ये हो गया 5, तो वो क्या लेके आते 5 लेके आते, फिर 5 ओ 5 करते और बच्चों 25 लेके आते। और बच्चों ये आंसर बिल्कुल गलत है। क्यों है गलत? क्योंकि 25 आ ही नहीं सकता इसका आंसर। बच्चों पहले डिवाइड नहीं सोल्व होगा, पहले देखिए क्या सोल्व होगा, ऑफ। बच्चों पहले क्या, फिर क्या, फिर क्या, फिर क्या।
आप ऑपरेटर को तो देखिए, मैंने कहा इसको चलो सोल्व करते हैं, पहले ऑफ सोल्व होगा, ये लीजिए बच्चों, ये होगा 15 डिवाइड बाई 305, इसका मतलब गुणा, दोनों का गुणा कितना होगा 15। अब बच्चों एक ऑपरेटर बच्चा डिवाइड, तो 15 डिवाइड बाई 15, बच्चों आंसर कितना आएगा 1। सही आंसर ये नहीं है आपका, सही आंसर ये है बच्चों। तो इस क्वेश्चन का आंसर मिल ही गया होगा कि BODMAS क्यों जरूरी है। अगर BODMAS नहीं होता तो बहुत सारे बच्चे यह आंसर निकाल देते। बच्चों आप बताइए, पहले डिवाइड सोल्व होगा क्या? नहीं होगा, डिवाइड भी और ऑफ भी है। तो बच्चों दिमाग में लाइए आप, डिवाइड और ऑफ अगर दोनों है तो पहले आपका ऑफ सोल्व होगा। ऑफ का मतलब इन दोनों के बीच में ऑफ है, तो 3 और 5 का मतलब 15, 15 डिवाइड बाई 15, ये आंसर बिल्कुल सही है, ये आंसर बिल्कुल गलत है। या मैं और लिख देता हूं ताकि आप कंफ्यूज नहीं हो। ये बिल्कुल गलत है, वो बिल्कुल सही है। बच्चों क्लियर? अब तक मैंने क्या समझाया आपके दिमाग में रखिए। मैंने अभी तक ये समझाया BODMAS होता क्या है, वो धीरे धीरे अपन बढ़ रहे हैं। अब बच्चों थोड़ा सा अपन आगे बढ़ते हैं। एक बार बताइए, एक क्वेश्चन आया 1 divide by 1 plus 1 divide by 1 plus 1 divide by 1 divide by 1 और माइनस 1 डिवाइड बाई 1, और वो ये पूछ रहा था इसका आंसर बताइए। कोई बात नहीं बच्चों, देखने में थोड़ा सा लग रहा होगा, लेकिन आप इसको तोड़ो। यहां पर आपको डिवाइड दिख रहा है, प्लस दिख रहा है और माइनस दिख रहा है। आप बताइए सबसे पहले डिवाइड सोल्व होगा, मतलब ये एक पैकेट बनेगा। कलरफुल पेन यूज करना आपके बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। पहले डिवाइड सोल्व करेंगे, प्लस की प्रायोरिटी कम है। अगर कोई बंदा नहीं समझ में आए तो BODMAS बार बार लिखा करो। BODMAS में ब्रेसेज इसमें है ही नहीं। आपको सबसे पहले कहां जाना है बच्चों? ऑफ। ऑफ कहीं है क्या? नहीं है। ब्रेसेज नहीं है, ऑफ नहीं है। पहला क्या आया? डिवाइड। तो डिवाइड जितने भी है उनके नीचे मैं लाइन खींच देता हूं बच्चों। डिवाइड इन दोनों के बीच में, बच्चों डिवाइड इन दोनों के बीच में है, बच्चों डिवाइड इन दोनों के बीच में कंटिन्यू ले लीजिए। जब कंटिन्यू डिवाइड आ रहे हैं तो एक साथ ही ले लीजिए बच्चों। फिर प्रायोरिटी कम हो गई डिवाइड इन दोनों के बीच में। मेरे हिसाब से हम तक क्लियर हो गया होगा। अब बच्चों चलो इनको सोल्व करते हैं। 1 डिवाइड बाई 1, 1, ये 1 प्लस ये कितना बच्चों 1 प्लस ये कितना, तो बच्चों फर्स्ट 1 ऊपर रहेगा, दोनों डिवाइड है तो दूसरे दोनों 1 नीचे आ जाएंगे। बच्चों ये भी आएगा 1 माइनस 1, क्यों? क्योंकि 1 डिवाइड बाई 1 1 है। अब बच्चों आप बताइए डिवाइड खत्म हो गया आपका, अब मल्टीप्लाई कोई है ही नहीं यहाँ पर, केवल एडिशन और सब्ट्रैक्शन है। तो एडिशन सब्ट्रैक्शन का इतना सा कंसेप्ट है कि प्लस वाले सारे एक साथ और माइनस वाले सारे एक साथ। आप बताइए प्लस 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 है तो बच्चों ये 3 माइनस 1 हो गया। बच्चों ये माइनस की संख्या बाकी प्लस की है, और आंसर कितना आ जाएगा आपका 2।
मेरे हिसाब से अंत तक भी क्लियर हो गया होगा बच्चों, क्लियर। अब थोड़ा सा अपना आगे बढ़ते हैं, ये प्लस का प्लस प्लस 3 माइनस 1 कितना आ गया 2। हाँ जी बच्चों नेक्स्ट चलिए, छोटी छोटी बातें मैं और बताता हूं, उनको कैच करना। कोई ये कहे बच्चों -2 3 और एक ये कहे -2 और 3, और बच्चों एक कहे 2 माइनस 3, एक कहे 2 और 3, और एक बंदा कहे 2 माइनस माइनस 3। बच्चों इनके क्या मतलब है एक बार समझने की कोशिश करना। बच्चों यहां पर आइए, ये जो है ना बच्चों ये 23 आपका माइनस का, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बच्चों यहां पर आइए, ये बच्चों ये एक डेटा है 2 और ये एक डेटा है -3, ये 3। बच्चों जब इन दोनों के बीच में कुछ नहीं होता तो इस ब्रैकेट और इसके बीच में मल्टीप्लाई होता है, इसके और इसके बीच में क्या होता है मल्टीप्लाई। याद रखिए इन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है। जैसे मैंने यहां लिखा 2 और 3 के बीच में कुछ भी नहीं है, 23 लिखना है तो ऐसे लिखो, अगर गलती से ऐसे लिख दिया इसका मतलब ये पार्ट और ये पार्ट मल्टीप्लाई है और आंसर कितना दे देगा बच्चों 6। बच्चों ये 23 है और ये माइनस का 23 है, लेकिन बच्चों अगर तुमने ऐसे लिख दिया तो बच्चों ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे क्योंकि इनके बीच में कुछ, इस पैकेट और इसके बीच में कुछ भी नहीं है, तो मल्टीप्लाई ये कितना होगा 6, लेकिन किसका होगा माइनस का 6। समझने की कोशिश करो बच्चों। बच्चों ये कितना होगा 6। बच्चों इन दोनों के बीच में कुछ नहीं है मल्टीप्लाई, ये क्या होगा माइनस का 6। बच्चों 3 इंटू 2 6, लेकिन माइनस का 6। अब बच्चों यहां पर आइए, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, दो सिंबल साथ साथ नहीं रह सकते, दो प्लस प्लस, दो माइनस माइनस साथ साथ नहीं रह सकते, दो माइनस माइनस वर्ड को सुनना, दो माइनस माइनस और दो प्लस माइनस, यानी प्लस और माइनस की एक प्रॉब्लम है, ये दोनों कभी एक साथ नहीं आते हैं। कहने का मतलब चाहे प्लस प्लस हो, चाहे प्लस माइनस हो, चाहे माइनस प्लस हो, चाहे माइनस माइनस हो, ये एक साथ नहीं आते, और आते हैं तो दोनों गुणा होके प्लस बन जाते हैं, दोनों गुणा होके माइनस बन जाते हैं, दोनों गुणा होके माइनस बन जाते हैं, और दोनों गुणा होके क्या बन जाते हैं प्लस। बच्चों यहाँ पर आइए, कैसे दो माइनस साथ साथ आ रहे हैं बच्चों, दोनों माइनस साथ साथ, दो माइनस साथ साथ आए तो 2 प्लस 3 बच्चों कितना हो जाएगा माइनस माइनस प्लस कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा। याद रखना दोनों में अंतर को समझो, ये अलग है, इनके बीच में कुछ है ही नहीं तो मल्टीप्लाई है, तो मल्टीप्लाई तो मल्टीप्लाई कर देगा। मैं तो फिर कह रहा हूं दो माइनस माइनस साथ साथ नहीं आते, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। बच्चों ये मल्टीप्लाई हो गया, ये -6 हो गया, ये भी -6 हो गया, ये 23 किसका हो गया बच्चों माइनस। बच्चों क्लियर है? अब चलिए अपन थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, माइंड को एक्टिव रखना। हाँ जी गणेश, क्या दिक्कत आई? टाइप करो, राइट हैंड का ऑप्शन नहीं है, टाइप कर दो, आपके अकाउंट में आ जाएंगे वीडियो।
हाँ, परमानेंट इनको आप डाउनलोड कर सकते हो ऐप के ऊपर, कब कितनी बार भी देख सकते हो। देखना इनको, कोई प्रॉब्लम आए तो व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो, ऐप पे पूछ सकते हो, लाइव क्लासेस चल रही है अभी भी पूछ सकते हो। क्लियर? आपको टाइप करना आना चाहिए। हाँ जी बच्चों, थोड़ा सा अपन आगे बढ़ते हैं। मैंने लिखा 10 divide by 5 into 25 divide by 5 of 5। बच्चों एक बार इस क्वेश्चन को देखना, ये क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, इसकी वैल्यू निकाल के देखते हैं अपन। बच्चों आपके दिमाग में एक चीज आनी चाहिए, अलग अलग डेटा है, अलग अलग ऑपरेटर काम कर रहे हैं। बच्चों क्या यूज ले लीजिए, BODMAS. BODMAS का क्या कंसेप्ट है? बी का मतलब होता है ब्रेसेज, ओ का मतलब O, divide, multiply, addition, subtraction. बिल्कुल जीरो लेवल से ले रहा हूं, और जितना भी केट तक के क्वेश्चन मैं लास्ट में ले लूंगा बच्चों। यहां पर आइए बच्चों, आप बताओ सबसे पहले ब्रेसेज है क्या? नहीं है। ऑफ है क्या? बिल्कुल है। तो सबसे पहले जो पैकेट बनेगा वो बच्चों इसका बनेगा, ऑफ इन दोनों के बीच में है बच्चों। क्लियर? तो आप बताइए क्या बन गया, ये 25 बन गया आपका बच्चों। क्लियर? अब बच्चों एक बार बताइए, ये चलो एक बार मैं ऐसे लिख देता हूं, फिर एक साथ वहीं पर यूज कर लूंगा। डिवाइड बाई 25 हो गया। यहाँ पर आइए, क्या इन सबको लिखने की जरूरत है क्या? अभी तो लिख लो, लेकिन 5 मिनट बाद मैं इनको किसी को भी नहीं लिखूंगा और डायरेक्ट क्वेश्चन कर लेंगे अपन। यहाँ पर आइए, अब बच्चों ब्रेसेज नहीं, ऑफ नहीं, अब किसका नंबर है? डिवाइड। डिवाइड में एक पैकेट आपका ये बनेगा और एक पैकेट आपका ये बनेगा, क्योंकि डिवाइड इन दोनों के बीच में और डिवाइड इन दोनों के बीच में। बच्चों 10 डिवाइड बाई 5 कितना आएगा? 2 इंटू 25 डिवाइड बाई 25 कितना आएगा? 1, और आंसर कितना आ जाएगा बच्चों? 2। मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा किस तरीके से लिखते हैं। अभी तक ये कंसेप्ट क्लियर कर लीजिए, कैसे लिखते हैं, BODMAS क्या होता है बच्चों, क्लियर। नेक्स्ट, फिर अपन आगे बढ़ते क्वेश्चन को देखते चलिए, कंसेप्ट को क्लियर करते चलिए, एक दो बार वीडियो को जरूर देखिए, समझ में आने लग जाएगा। नेक्स्ट बच्चों यहां पर आइए, मैंने ये लिखा 5 divide by 17 plus 8 braces divide by 25 of 5। बच्चों इस क्वेश्चन को देखिए एक बार, ये क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, इसको चलो मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूं ताकि और अच्छा समझ में आए आपके। देखो बच्चों इस क्वेश्चन को अपन देखते हैं, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, विचार करना। ये क्वेश्चन कह रहा है कि ब्रेसेज भी आया इस बार। बच्चों टॉपिक का क्या नाम है? टॉपिक का नाम है BODMAS। बच्चों यहां तक क्लियर। सबसे पहले क्या सोल्व होगा? ब्रेसेज। ब्रेसेज कहाँ है? ब्रेसेज यहाँ है बच्चों, आप सबको पता है ब्रेसेज ये तीन होते हैं बच्चों, ये ये और ये। अच्छा, इसकी कोई थ्योरी तो है नहीं, इसको अप्लाई करना सीखो बस। तो बच्चों याद रखना ये काम कैसे करते हैं, पहले ये होता है होगा, फिर इसके अंदर ये होता होगा, फिर इसके अंदर कहीं ना कहीं ये होता होगा। तो पहले ये सोल्व होगा, फिर ये सोल्व होगा, फिर ये पूरा सोल्व होगा और फिर ब्रेसेज हटेगा। ब्रेसेज कब हटता है? जब उसके अंदर एक वैल्यू बन जाती है। जब उसके अंदर एक वैल्यू बन जाती है तो ब्रेसेज हट जाता है। बच्चों यहां तक क्लियर? यहां पर आइए, एक बार बताइए, सबसे पहले ब्रेसेज सोल्व होगा। आप बताइए इसके अंदर एक वैल्यू बन गई, 17 + 8 कितना हो गया बच्चों? 25। अब बच्चों जब एक वैल्यू बन गई तो आप इसको ब्रेसेज को हटा के, याद रखना अगर माइनस है तो ब्रेसेज लगे रहने देना, और अगर माइनस नहीं है तो डायरेक्टली बिना ब्रेसेज के लिख देना। ये 5, ये 25 डिवाइड बाई 25 और ऑफ 5। बच्चों यहाँ तक क्लियर हो गया। यहाँ पर एक प्लस की संख्या आई 25। जब भी कोई संख्या प्लस की आए तो उसको डायरेक्ट लिख दो, ब्रेसेट की भी कोई जरूरत नहीं है। बच्चों मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। ये हो गया 5 25 डिवाइड बाई 25 ऑफ 5। आप बताइए बच्चों ब्रेसेट खत्म, ऑफ स्टार्ट, ऑफ देखिए ऑफ कहाँ है, ऑफ इन दोनों के बीच में है बच्चों। बच्चों ये एक पैकेट बना, क्लियर? समझदार के इशारा काफी है। 525 डिवाइड बाई 125। बच्चों यहाँ तक क्लियर हो जाना चाहिए। अब फिर अपन आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब आपको क्या करना है, डिवाइड के बाद क्या करना है, डिवाइड करना है, ऑफ के बाद डिवाइड करना है। ये लीजिए 5 इंटू बच्चों 25 अपॉन कितना हो गया 125। देखो 5 इंटू HT रखो, ये करना है तो 25 के नीचे 125। अब बच्चों आपको मल्टीप्लाई करना है, बस यही बचा। देखो दो अलग अलग चीज और समझो, मैं जब ऐसा लिखता हूं 3 डिवाइड 2, इसका मतलब होता है 3 के नीचे 2, और ये एक वैल्यू बन जाती है और ये दो अलग अलग वैल्यू बन जाती है। बच्चों ये क्लियर हो जाना चाहिए। बच्चों अब ये एक वैल्यू है, ये एक है, एक और एक दो, दोनों को सोल्व कर लो। 125 125, आंसर क्या आ जाएगा बच्चों का? मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा किस तरीके से अपन चलते हैं। टॉपिक का क्या नाम है बच्चों? टॉपिक का नाम है BODMAS। बच्चों क्लियर? ठीक है, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन और देख लीजिए इसको अच्छी तरीके से, किस तरीके से मैं चल रहा हूं समझने की कोशिश करना। सबसे पहले ब्रेसेज होगा, फिर आपका ऑफ होगा, फिर आपका डिवाइड होगा, फिर आपका मल्टीप्लाई होगा। एक स्टेप में एक को निपटाते चलो। ये आया 25, फिर और लाइन मैंने एजिटी लिख दी, फिर करेंगे ऑफ को, यह आ गया 125, मैंने बाकी सब एजिटी लिख दिया, फिर इसको निपटा दीजिए 25 अपॉन 125, बच्चों 1 आंसर आ जाएगा। क्लियर? समझने की कोशिश करो, स्टेप बाय स्टेप चलो, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। नेक्स्ट चलिए, अब बच्चों अपन फिर आगे बढ़ते हैं। टॉपिक का क्या नाम है? टॉपिक का नाम है बच्चों BODMAS। क्लियर? नेक्स्ट, अगर बच्चों में ऐसे ले लो, 1 divide by 1, 1 divide by 1 minus 1 divide by 1 into 1 of 1 divide by 1 minus 1 plus 1 divide by 1। इस तरीके से मैं कुछ भी ले लेता हूं तो बहुत सारे बच्चे डर जाते हैं कि सर हो क्या रहा है। कोई बात नहीं, आप इसको समझना बच्चों। सबसे पहले ब्रेसेज है क्या, फिर आपके दिमाग में BODMAS आना चाहिए। ये BODMAS कब कब आना चाहिए, ये BODMAS कब कब आना चाहिए बताइए। ये BODMAS जब आना चाहिए जब ऑपरेटर एक से ज्यादा दिखे, BODMAS लगा दो डायरेक्ट। आप बताइए सबसे पहले आपको ब्रेसेज तो मिला नहीं, क्या मिल गया बच्चों? ऑफ। ऐसे पैकेट बना के रख लो, ऑफ एक ही जगह। अब बच्चों सबको पता है क्या बन गया, 1 divide by 1 minus 1 divide by 1 into, बच्चों इसकी जगह 1 divide by 1 minus 1 plus 1 divide by 1। Clear? Banking sector में क्या होता है, इनको एक ही जगह अपन सोल्व कर लेंगे, लेकिन एक बार आप सीखो, स्पीड तो अपन बढ़ा देंगे, कोई दिक्कत नहीं। एक बार बताइए डिवाइड बताइए। अब बच्चों एक बार बताइए पैकेट क्या बनेगा, एक डिवाइड का पैकेट ये बनेगा, डिवाइड इन दोनों के बीच में ये बनेगा, डिवाइड इन दोनों के बीच में ये बनेगा, डिवाइड इन दोनों के बीच में ये बनेगा। आप बताओ बच्चों, ये बना 1 माइनस 1 इंटू 1, बच्चों क्लियर? देखो ये 1 हो गया, ये माइनस 1 हो गया बच्चों क्लियर, ये पूरा 1 हो गया, माइनस ये 1 हो गया, इंटू ये 1 हो गया बच्चों क्लियर, फिर माइनस का 1 ये वाला और प्लस 1 बच्चों क्लियर। समझने की कोशिश करो। देखो 1 हो गया, माइनस का 1 हो गया, इंटू 1 हो गया, माइनस का 1 हो गया, प्लस का 1 हो गया बच्चों क्लियर। अब बताइए डिवाइड तक खत्म, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई में ये लिस्ट बनेगी, देखो कौन सी, ये आपकी लिस्ट बन गई। देखो बच्चों और तो कोई मल्टीप्लाई है नहीं, तो 1 माइनस 1 माइनस 1 प्लस 1। बच्चों एक बार बताइए, दो माइनस है, ये और ये माइनस का है और ये भी माइनस का है, और दो प्लस के हैं ये और ये। बच्चों 2 माइनस 2 क्या हो जाएगा, 0। या फिर ये याद रखो प्लस माइनस में प्लस माइनस को काट देता है सेम वैल्यू के लिए, तो ये आंसर आ जाएगा बच्चों क्लियर, समझ आ जाना चाहिए अब तक मैंने क्या बताया। फिर अपन आगे बढ़ते हैं, समझने की कोशिश कीजिए क्या क्या ऑफ का क्या मतलब है, डिवाइड क्या होता है, ये सब कुछ मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। क्लियर? चलिए बच्चों अगर मैं ये लिखता हूं 25 divide by 5 of 5 plus 3 minus 2 into 3 2 into 3 divide by 3, इसका क्या मतलब? तो बच्चों इतना याद रखना, इसका मतलब है BODMAS। ये क्या है, BODMAS दिमाग में रखना, BODMAS। लेकिन बच्चों इस BODMAS से पहले भी आपको ये जो बार है इसको सोल्व करना है। देखिए बार दो तीन जगह मिलेगा आपको। एक होता है मैं लिखूं 0.3 का बार, तो ये एक डेटा के ऊपर है, और एक मैं ये लिखूं 3 + 4, तो ये ऑपरेशन का बार है। ये बताता है कि ऑपरेशन पहले करो, ये 3 4 पे नहीं, ये ऑपरेशन के ऊपर होता है, इसका मतलब ये ऑपरेशन पहले करो। ये होता है डेटा रिपीट हो रहा है, इसका मतलब होता है 0.333333333 चलता जाएगा इन्फाइनाइट तक। ये सब कुछ आपको पढ़ाया जाएगा, लेकिन समझ लो एक बार यहाँ होता है बच्चों, एक ऐसा होता है, तो इसकी बात कर रहा हूं मैं। ये कहता है पहले मेरे को करो बच्चों, क्लियर? We BODMAS बच्चों क्लियर? अब समझना इसको होता क्या है। हाँ जी बच्चों सब क्लियर कीजिए, ये काम कैसे करता है समझने की कोशिश करना। बच्चों सबसे पहले आपको ये बार सोल्व करना है। बच्चों क्या बन गया ये 3 - 2 1 बना, इसके नीचे की जो वैल्यू है 1 है बच्चों, ये है 3 - 2, ये बताता है ये नीचे की वैल्यू 1 बनी, तो यहां पर कितना आ जाएगा 1। अब सोल्व कर लो बच्चों, ये खत्म होते ही पूरी लाइन वापस लिख दो। ये 25 डिवाइड बाई 5 ऑफ 5 बच्चों क्लियर, प्लस इसको मैं क्या लिखूंगा 1 into 3 divide by 3। अब बच्चों ये खत्म। अब ब्रेसेज है क्या? नहीं है, ब्रेसेज भी नहीं है। क्या ऑफ है? क्या ऑफ है बच्चों? अब ऑफ को सोल्व कर लेते हैं। ऑफ की लाइन बनाइए, ऑफ की लाइन ये बनेगी बच्चों, यहां तक क्लियर हो गया होगा। ऑफ ये लीजिए ऑफ बच्चों क्या बना, ये बना 25 डिवाइड बाई, और तो कोई ऑफ है ही नहीं, 25 डिवाइड बाई 25 डिवाइड बाई कितना हो जाएगा 25, और प्लस 1 इंटू 3 डिवाइड बाई 3। बच्चों यहां तक भी क्लियर हो गया होगा बच्चों, क्लियर। अब यहां पर आइए, स्पीड से इसलिए ले रहा हूं, बिल्कुल बेसिक चीज चल रही है, लेकिन एक एक कंसेप्ट मैं आपको बताता जा रहा हूं ताकि जिस बच्चे को कुछ पता ही नहीं मैथमेटिक्स का वो भी simplification के क्वेश्चन कर सके। यहाँ पर आइए, आप बताइए अब बच्चों की किसकी बात कर रहे हैं अपन? डिवाइड। डिवाइड एक तो ये है बच्चों, डिवाइड एक तो ये है और डिवाइड आपका ये है बच्चों, क्लियर है अंत तक? ये दो डिवाइड है, एक यहाँ है और एक यहाँ है बच्चों। 25 डिवाइड बाई 25 1 प्लस बच्चों यहाँ पर 1 एज it is into इन दोनों का रिजल्ट, जो भी लाइनें खींची इनका रिजल्ट लिखते हैं यहाँ पर, ये 1 प्लस 1 इंटू यहाँ का रिजल्ट 3 डिवाइड बाई 3 कितना आ गया 1। अब बच्चों यहाँ पर आ जाइए, डिवाइड खत्म। अब ले लीजिए मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कहाँ है? मल्टीप्लाई बच्चों ये रहा, तो 1 प्लस 1 और आंसर कितना आ गया 2। तो बच्चों we BODMAS मैंने पूरा समझाने की कोशिश की। वी का मतलब क्या होता है? वी का मतलब होता है कि आपको ये पहले इसको वी, तो बच्चों इसको पहले सोल्व करना है, इस ब्रेसेस को, इस बार को पहले सोल्व करना है, फिर ब्रेसेस सोल्व करना है, फिर ओ, फिर डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, और एडिशन सब्ट्रैक्शन में आप सिंपली सोल्व कर सकते हो। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट चलिए, किसी को भी सोल्व कर लो पहले, ठीक है।
अब बच्चों कुछ क्वेश्चन लेता हूं मैं जो कई बार आ चुके हैं, लेकिन उससे पहले मैं छोटी छोटी बातें और बता देता हूं। देखिए मैंने लिखा 15 डिवाइड बाई 3 बाई 5, इसकी वैल्यू बताइए। तो बच्चों ये तो डिवाइड ही है केवल, ये एक ही डेटा है, ये भी एक डेटा है। बच्चों अगर मैं ऐसे लिखता हूं 15 डिवाइड बाई 3 डिवाइड बाई 5, बच्चों दोनों में अंतर है, बहुत अंतर है। बच्चों क्लियर? यहाँ पर आइए, इसका मतलब यह है कि एक ही डेटा है आपका डिवाइड, तो 15 डिवाइड मतलब नीचे लाओ आप इसको, या फिर एक तरीका और है 15 इंटू पीछे वाले को पलटी करा दो, ये 5/3। ये आपका फ्रैक्शनल डेटा है बच्चों, जो फ्रैक्शन डेटा होता है बच्चों क्लियर, जो P upon Q के फॉर्मेट में होता है। इनको क्या करना है, डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज कर दो ताकि फटाफट क्वेश्चन सोल्व हो जाए। 3/5 का 5/3 कर दिया, ये बच्चों 5 बार कटेगा और कितना आ जाएगा 25। बच्चों इसका आंसर कुछ और है बच्चों, 15 दोनों डिवाइड नीचे आ जाएंगे, 3 और 5, बच्चों कितना आ जाएगा 1। कितने भी डिवाइड हो सब अगर लग रहे हैं तो ये नीचे आ जाते हैं और आंसर कितना आ जाता है 1। बच्चों क्लियर? क्लियर है अंत तक सब कुछ क्लियर? ठीक। अब चलिए मैं कुछ क्वेश्चन से आपको समझाता हूं, फिर भी कोई दिक्कत आए तो मैं और क्वेश्चन ले लूंगा। ठीक है बच्चों, देख लीजिए एक बार। ये तो थ्योरी समझाई है मैंने कि क्या क्या ध्यान रखना है, बहुत बड़ा पार्ट है बच्चों, खूब सारे क्वेश्चन ले लेंगे। देखिए कुछ क्वेश्चन मैं आपको समझाता हूं, समझने की कोशिश करना। इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्या कह रहा है, 360 divide by 36 divide by 6 divide by 1 divide by 5। बच्चों आपको कुछ नहीं करना, सब divide divide divide. First data ऊपर लिखना है 360, बाकी सारे डेटा नीचे आ जाएंगे 36 6 1 और 5, बस यही इसका सॉल्यूशन। बच्चों एक बार बताइए, ये पूरा इससे कैंसिल 10 टाइम हो जाएगा, क्लियर हो गया होगा। ये अपर डेटा है, ये लोअर डेटा है, मल्टीप्लाई में है तो काट दीजिए। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी काट देते हैं, ये 36 360 है, नीचे 36 है प्लस 5 है तो भी काट देते हैं। अरे बच्चों ये ऊपर नीचे तभी कट सकता है जब नीचे का डेटा प्लस नहीं, किसके फॉर्मेट में हो, मल्टीप्लाई। बच्चों क्लियर हो गया होगा। हाँ ये दोनों मल्टीप्लाई के ग्रुप में है बच्चों, क्लियर काट दो, कोई दिक्कत नहीं है, काट दीजिए। ये कितनी बार कट गया, 10 टाइम्स। अगर इससे काटोगे तो कितने टाइम, 10 टाइम्स। और बच्चों ये कितना, 5 टाइम, 5 इसको 2 टाइम्स, तो 2/6 बनेगा, और काट तो 1/3 बनेगा। फर्स्ट क्वेश्चन क्लियर हो जाना चाहिए किस तरीके से मैं क्वेश्चन को सोल्व कर रहा हूँ। माइंड को एक्टिव रखो बच्चों, बहुत आसान होती है simplification. फिर थोड़ा सा अपना आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखिए आप, इस क्वेश्चन को देखो। अब बच्चों मैंने देखा कि मैथमेटिकल इक्वेशन है, मैथमेटिकल इक्वेशन है, डिवाइड भी है बच्चों, ब्रेसेज भी है बच्चों, क्लियर सब कुछ है इसके अंदर। तो फिर कैसे सोल्व करेंगे? तो बच्चों BODMAS लिखना, कभी भी कोई कंफ्यूजन हो तो आपके दिमाग में बार बार क्या आना चाहिए, BODMAS। अब एक बार बताइए, जब आप BODMAS लिखते हो तो सबसे पहले, अच्छा अगर कोई बार भी हो तो भी BODMAS लिख देना बच्चों, क्लियर। अब यहां पर आइए, ये तो है नहीं, ब्रेसेज है क्या? बिल्कुल है। तो बच्चों इस ब्रेसेज की वैल्यू पहले निकालनी पड़ेगी आपको, शुरू से लगा के लास्ट तक इस ब्रेसेज की वैल्यू पहले निकालनी पड़ेगी। अब बच्चों देखो काफी टाइम हो गया बोलते बोलते, अब डायरेक्टली करना स्टार्ट कर देते हैं। हाँ बताओ, इसकी वैल्यू पहले निकालनी है, अंदर गए तो अंदर फिर BODMAS आ गया, तो बच्चों इसके अंदर के BODMAS को यहां से अंत तक सोल्व करना है। तो बच्चों अंदर आए तो प्लस आया, ऑफ आया, माइनस आया, लेकिन फिर ब्रेसेज आ गया। बच्चों अब इसकी वैल्यू निकालनी है। बच्चों पहले ये एग्जीक्यूट होगा, फिर आपका ये आएगा, फिर आपका प्लस होगा। समझ में आ गया होगा। मैं यहां से यहां तक जानना चाहता था, लेकिन अंदर गया तो फिर BODMAS आ गया। बच्चों सबसे पहले इसको सोल्व कर लेते हैं, फिर इसके अंदर गया, जहां भी जाओगे BODMAS नजर आएगा, जहां भी जाओगे BODMAS नजर आएगा। यहां पर आइए, पहले इसको सोल्व कर लेते हैं।
वही चल रहा। हाँ जी बच्चों, तो यहां पर आइए, वी तो है ही नहीं, मतलब बार तो है ही नहीं, ब्रेसेज है क्या? तो ब्रेसेज तो है बच्चों, ब्रेसेज है, यहां से अंत तक है, अंदर गए तो फिर ब्रेसेज है। तो बच्चों इस ब्रेसेज की वैल्यू पहले निकालेंगे। बच्चों अब इसको देखो गौर से, इसके अंदर भी BODMAS लगेगा, पहले प्लस होगा, माइनस होगा या डिवाइड होगा। तो आप बताइए क्या होगा बच्चों, डिवाइड। अब डायरेक्ट करना स्टार्ट कर दो बच्चों, डिवाइड होगा तो 2 आएगा, क्या आएगा 2। मैं यहाँ पर लिख देता हूं ताकि आपके अच्छा समझ में आए। 6 डिवाइड बाई 3, इस पूरे की वैल्यू यहाँ उठा के लिखनी है बच्चों। यहाँ से 2 आएगा, 9 प्लस 2 माइनस 2, 2 से 2 खत्म बच्चों, यहाँ से क्या आ गया आपका 9। बच्चों इस पूरे पैकेट की वैल्यू जो यह है ये कितना आ गया 9, यानी कुल मिला के लाइन ऐसे बनी 9 प्लस 6 प्लस 7 ऑफ 3 माइनस, और यहां पर क्या बन गया बच्चों 9। याद रखना ब्रेसेज में कोई भी वैल्यू आए पहले ब्रेसेज में लिख दो, नेगेटिव आए तो ब्रेसेज कभी मत हटा देना, ये ब्रेसेज कभी मत हटा देना, नेगेटिव होगी तो ब्रेसेज में लिखना है, और अगर नेगेटिव नहीं है तो भी आप ऐसे लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। अब बच्चों एक बार बताओ, इस ब्रेसेज को हटाने का टाइम आ गया बच्चों, ये माइनस का है, ये वैल्यू प्लस की है, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, क्या बनेगा 9 प्लस बच्चों 6 प्लस 7 ऑफ 3, और बच्चों ये माइनस का 9 है। यहां तक क्लियर हो जाना चाहिए आप सब लोगों के। बच्चों वापस सुन लो, ये माइनस है, यहाँ कुछ भी नहीं है, इसका मतलब ये माइनस है तो ये -9 हो जाएगा। अगर ये माइनस होता तो दो माइनस साथ साथ नहीं आ सकते, माइनस माइनस क्या हो जाता प्लस। हाँ अगर ये +9 भी लिखा होता तो प्लस माइनस माइनस ही होता। याद रखना अगर अंदर माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। ये केवल घटाने के लिए बोल रहा है। अब बच्चों इसकी वैल्यू निकालिए, यहां से यहां तक की वैल्यू निकालिए। आप एक बार बताइए, फिर BODMAS लगाना है क्योंकि ब्रेसेज ही सबसे पहले सोल्व होगा। बच्चों ये सोल्व हो गया, लिख दिया इसकी वैल्यू 9, -9 आ गया बच्चों, यहां तक क्लियर हो गया। लेकिन अपन को तो ये वैल्यू पूरी निकालनी है। यहां पर आइए, सबसे पहले ओप सोल्व होगा। बच्चों आप बताओ, ये 6 प्लस, ध्यान लिख देता हूं मैं इसको, ये 6 प्लस ये कितना हो गया 21, और माइनस का क्या बच्चों 9। देखो आप यही तो बनेगा। अब बच्चों ये टोटल कितना हो गया प्लस माइनस कर दो डायरेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया 12, 12 प्लस 6 18 हो गया, या फिर ये करो इन दोनों को जोड़ दो, ये 27 माइनस 9 कितना हो गया 18। तो बच्चों 9 प्लस 18 ये ब्रेसेज में आएगा तो ये प्लस ही है तो यही होगा, और आंसर कितना हो जाएगा 27। मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। एक इजी क्वेश्चन था जो ये बता रहा है ब्रेसेज में चले गए तो अंदर गए, फिर BODMAS लगा, पहले ये सोल्व होगा, फिर इसको मैंने लिख दिया एज it is, फिर अब ऑफ सोल्व होगा, फिर इसकी वैल्यू निकल गई, फिर 9 प्लस 18 आंसर कितना हो गया 27। मैं मानता हूं बहुत सारे बच्चों को इनमें भी दिक्कत आ रही होगी। मैंने तो ये कहा 15 घंटे का मैं simplification पढ़ाने वाला हूं और दुनिया का प्रत्येक क्वेश्चन बोर्ड के ऊपर आएगा, और जीरो लेवल से मैं स्टार्ट कर रहा हूं, हर चीज समझा रहा हूं, एक दो बार ट्राई करना अपने आप समझ में आ जाएगा। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को देखिए बच्चों, यहां पर आइए, सबसे पहले ब्रेसेज सोल्व होगा, ये क्या होगा 9 डिवाइड बाई 3 और ब्रेसेज के अंदर क्या आ गया 3, ये क्लियर हो गया। अब बच्चों एक चीज क्लियर कर लो, ये डिवाइड है और ये 3 और ये है, जब किसी डेटा के बीच में कुछ नहीं होता, अभी जस्ट समझाया था बच्चों, मल्टीप्लाई काउंट होता है बच्चों, यहां तक क्लियर। और ये कितना आ जाएगा 6। आप बताइए ये एक तरीके से ये है 9 डिवाइड बाई 3, इन दोनों के बीच में कुछ नहीं है तो मल्टीप्लाई। बच्चों ये चीज और ये चीज सेम है, पहले ब्रेसेज सोल्व हुआ बच्चों, 9 डिवाइड 3 ब्रेसेज के अंदर 3 आ गया। अब गौर से देखो ना तो प्लस है, प्लस होता तो प्लस लिखते, माइनस होता माइनस लिखते, डिवाइड होता डिवाइड लिखते, कुछ नहीं है तो इस पैकेट और इसके बीच में क्या है मल्टीप्लाई। ये चीज और ये चीज सेम है बच्चों, यहां तक क्लियर कर लीजिए। अब यहां पर क्या होगा, सबसे पहले आपको डिवाइड सोल्व करना है, क्योंकि आपके दिमाग में फिर आ गया BODMAS. बच्चों आप बताइए पहले डिवाइड सोल्व होगा, डिवाइड सोल्व करेंगे तो ये बन जाएगा 3 इंटू 3 और आंसर क्या आ जाएगा 9। क्लियर कर लीजिए, इसका आंसर क्या आएगा बच्चों 9। ठीक है, अपन आगे बढ़ते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को देखिए बच्चों, फिर BODMAS के ऊपर आइए बच्चों, काफी क्वेश्चन की मैं आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूं, समझना। BODMAS आप बताइए कहीं ब्रेसेज है नहीं है, कहीं ऑफ है बिल्कुल है, पहला पैकेट ये हो जाएगा बच्चों, ऑफ है। डिवाइड है क्या, बिल्कुल, पहले सोल्व कर लो या तो चलो 2 डिवाइड बाई 4 इंटू बच्चों ये कितना हो गया 72, 72 माइनस कितना हो गया 4, यहां तक क्लियर हो गया होगा। अब आइए, अब क्या करना है बच्चों, डिवाइड। बच्चों डिवाइड करेंगे तो ये हाफ आएगा, हाफ इंटू 72 माइनस कितना 4। बच्चों अब क्या करेंगे मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करेंगे 36 आएगा, माइनस 4 कितना हो गया 32। बच्चों आंसर हो जाएगा 32। क्लियर कीजिए क्वेश्चन कैसे सोल्व हो रहा है, पहले क्या फिर क्या उसके बाद क्या और उसके बाद क्या, बस ऐसे ही सोल्व करना। क्लियर बच्चों, ये सब एक साथ भी सोल्व हो सकता है, अभी नहीं लेकिन अभी तुम प्रैक्टिस करो किस तरीके से सोल्व करना है वो बात की बात है, अभी तुम प्रैक्टिस करो। क्लियर। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर अभी सोल्व करके बता दो, कोई दिक्कत नहीं हमको तो।
ठीक है, तो कैसे करते हैं वो भी मैं आपको समझा देता हूं। ये इतने कुछ स्टेप लिखने के बजाय आप इतना याद रखो, पैकेट बना के छोड़ दो। देखो इधर, इसी का अगर मैं फास्ट करना चाहूं बैंकिंग सेक्टर के एग्जाम में तो क्या करूंगा, ये जैसे मान लो आपका क्वेश्चन पहले मैं लिख लेता हूं, ये अलग से ले लेना बच्चों, कोई रेलवे का एग्जाम देने जा रहा है या कोई पटवारी कांस्टेबल कुछ देना चाह रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप ज्यादा शॉर्ट के चक्कर में मत पड़ना, आप बस अपने पैटर्न के हिसाब से चलना। 9 - 4 यहाँ पर आइए, एक बार बताओ बच्चों, केवल पैकेट बना के छोड़ दो, केवल मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई और प्लस, सॉरी प्लस और माइनस, प्लस और माइनस, प्लस और माइनस से बाद में सोल्व होता है, ये ध्यान रखना। बाकी सबको एक साथ भी पैकेट बना के सोल्व कर सकते हो। देखो कैसे, आप बोल दो कि ये पूरा एक पैकेट है, बस खत्म, क्योंकि ऑफ पहले सोल्व होता है, फिर डिवाइड सोल्व होता है। पहला पैकेट आपका ये है, तो बच्चों इसके ऊपर ब्रेसेज लगा दो, खत्म। पहला पैकेट ये है, ब्रेसेज लग गया। दूसरा पैकेट आपका ये है, ब्रेसेज लगा दो बच्चों, ये लो ब्रेसेज लगा दिया। दूसरा पैकेट ये है, ब्रेसेज लगा दो। और तीसरा पैकेट फिर मल्टीप्लाई है, ये लो ये ब्रेसेज लगा दो। बच्चों क्लियर? कहने का मतलब पहला पैकेट ये है, ब्रेसेज लगा दिया। दूसरा पैकेट आपका डिवाइड है, यहाँ पैकेट ब्रेसेज लगा दिया। तीसरा आपका मल्टीप्लाई है, इन दोनों पे ब्रेसेज लगा दिया। बच्चों क्लियर? अब बच्चों इसको सोल्व कर लो, यहाँ से क्या आएगा, हाफ आएगा, यहाँ से कितना आएगा, 72 आएगा। बच्चों इस पूरे ब्रेसेज की वैल्यू 36 आ जाएगी, तो 36 - 4 कितना आ जाएगा, 32। आप ऐसे करो वैसे करो, कोई ज्यादा समय नहीं लगता बच्चों। बस जब बैंकिंग सेक्टर के एग्जाम की क्वेश्चन में कराऊंगा तो वह डेटा बहुत बड़ा बन जाता है, तो आप डायरेक्टली वहां पर ऐसे लिख के कि पहले ये होगा इसका पैकेट, फिर ये होगा इसका पैकेट, फिर मल्टीप्लाई होगा पूरे का पैकेट, फिर इनको सोल्व एक जगह कर लेता हूं मैं, बस माइनस और प्लस वालों को अलग कर दो, बाकी सबको एक साथ सोल्व कर सकते हो। कुल मिला के बात ये है, ये हाफ है, ये 72 है, ये -4 है, इसको अलग कर दो, बाकी सबको एक साथ सोल्व कर सकते हो। बच्चों क्लियर? यहाँ पर आइए, हाँ जी चले आगे, धीरे धीरे आ जाएगा। तुम तो इस पे ध्यान दो अभी, इस पे ध्यान दो, इस पे ध्यान दो, इस पे ध्यान दो अभी, इस पे मत दो अभी, तुम इस पे ध्यान दो। नेक्स्ट चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखिए, मैंने लिखा 162, तुम सबको पता है सभी डिवाइड है, सब नीचे आ जाएंगे 3 3 3 बच्चों 3 और 2, अब कैंसिल कर दो, 3 3 3 3, ये कितना हो गया 9 27 81 162, आंसर कितना आ जाएगा 1। मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। या पहले ये डिवाइड सोल्व कर लो, फिर जो आए उसको इससे डिवाइड कर दो, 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 तभी भी बात वही है। बाकी कंटिन्यूअस अगर डिवाइड आ रहे हैं तो यहीं पर सोल्व कर लो। बच्चों क्लियर? नेक्स्ट चलते हैं अपन, समझने की कोशिश करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, आप सबको पता है एक डेटा, दो डेटा, तीन डेटा, चार डेटा, आपके कितने डेटा है यहाँ पर? चार। बच्चों क्या पढ़ा है मैंने, क्या पढ़ा है मैंने? BODMAS, BODMAS. अब एक बात बताइए, ये इन दोनों के बीच में डिवाइड है, ये प्लस है, डिवाइड है। पहले क्या सोल्व होगा बच्चों? डिवाइड। एक ग्रुप ये बन गया, बहुत आसान होता है बच्चों, एक ग्रुप ये बन गया और एक ग्रुप ये बन गया। बच्चों इसको सोल्व करते हैं तो कैसे करते हैं भी बताया। फर्स्ट वाले को एजिटी रखो, पीछे वाले को पलटी करा दो। फर्स्ट को एजिटी रखो, पीछे वाले को पलटी करा दो। तो बच्चों याद रखना ये चीज और ये चीज सेम है। अब इसको कैंसिल कर दो, ये कितना हो गया ऊपर 3, नीचे कितना हो गया 2, क्योंकि इसने इसको काटा 3 टाइम्स और इसने इसको काटा 2 टाइम्स, तो 3/2 यहां से आ गया बच्चों, और प्लस की जगह प्लस। अब बच्चों जो आपका 7/3 है और उसके पीछे है उसको 9/28 सोल्व कर लेते हैं। बच्चों नीचे 4 आएगा देखिए आप, और ऊपर 3 आएगा, ये क्लियर हो गया होगा। ये कितना हो गया बच्चों? 3/4। अब बच्चों एक बार बताओ, ये 3/4 है तो इसको भी 3/4 बना लो। क्यों बना लो? ताकि नीचे बेस सेम होता है तो ऊपर वैल्यू जुड़ जाती है। इसका भी मैं आपको कंसेप्ट बता देता हूं। इधर देखिए, कोई कहे सर 1/2 प्लस 1/3 बताओ कितना होगा। तो बच्चों इनको सोल्व कैसे करते हैं, और 1/2 प्लस 3/2 ये कितना होगा। बच्चों दोनों का बेस सेम है तो नीचे 2 ही रहने दो और ऊपर को जोड़ दो, कितना 4, आंसर कितना आ गया 2। अगर मान लो नहीं है बच्चों तो इसको ऐसे कर दो, ये क्रॉस कर दो 3, ये क्रॉस कर दो 2, तो 3 प्लस 2 और नीचे दोनों का मल्टीप्लाई कितना हो गया 6, तो क्या आ जाएगा 5/6। करे धीरे धीरे समझ में आ जाएगा, लेकिन याद रखना अगर नीचे की वैल्यू सेम है तो ऊपर की वैल्यू को जोड़ दो। मान लो कोई ये कह दे सर एक जगह 1/2 था, एक जगह 3/4 था, क्या करें? कोई बात नहीं, या तो आप ऐसे कर लो कि ये इधर क्रॉस होगा 4 होगा और ये इधर क्रॉस होगा 6 होगा और नीचे दोनों का मल्टीप्लाई 8 होगा। बच्चों क्लियर? तो ये 10/8 होगा यानी 5/4 होगा। या फिर आप ऐसे कर लो कि सर इसको भी 4 बना लो, लो ये 4 लो, ये 2 हो जाएगा क्योंकि 2 से मल्टीप्लाई करने पे 4 होगा, ये 2 होगा, ये 3/4 होगा। बच्चों टोटल कितना होगा 5/4। बच्चों क्लियर? नीचे अगर वैल्यू सेम है तो जोड़ते वक्त ये 4 ही रह जाएगा और ऊपर जोड़ दो। खैर ये बिल्कुल नर्सरी लेवल की बातें हैं, लेकिन इसलिए सिखा रहा हूँ क्यों, ताकि आपके 100% समझ में आए आगे जाके। बच्चों एक बार बताइए 4, ये 4 हो गया। अब बच्चों ऊपर कितना हो गया 6, क्यों? क्योंकि मैंने इसको 2 से गुना किया तो इसको भी कर दो। ये क्यों किया उसके पीछे का रीजन मैंने समझा दिया। बच्चों ऊपर जोड़िए 9/4, ना तो एलसीएम ले लेना, जैसे आपकी मर्जी है, क्लियर हो जाना चाहिए। आंसर कितना आ जाएगा? आंसर आ जाएगा बच्चों 9/4। ये क्लियर कर लीजिए। नेक्स्ट चलिए, बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन को देखो बच्चों, एक अच्छा क्वेश्चन है। फिर BODMAS आ गया, BODMAS दिमाग में लाइए। पहले क्या सोल्व होगा? ब्रेसेज। ब्रेसेज है क्या, चेक कर लेते हैं। हाँ है सर, है, यहां से अंत तक है, ये ब्रेसेज है बच्चों, ठीक है ब्रेसेज है। अब ब्रेसेज के बाद क्या सोल्व होगा? ऑफ। ऑफ है क्या? ऑफ है क्या बच्चों? देखिए ऑफ है क्या, तो ऑफ है, यहां से अंत तक ऑफ है बच्चों, क्लियर। और कहीं ऑफ है क्या? है बच्चों, ये ऑफ है बच्चों, क्लियर। तो ब्रेसेज और ऑफ एक साथ ले लूं, क्यों? क्योंकि कोई मिक्स तो है नहीं, ये अलग जगह है, ये अलग जगह है, ये अलग जगह है बच्चों, क्लियर। मतलब ये नंबर 1 पे सोल्व होगा, ये नंबर 2, ये नंबर 2, इनमें कोई मिक्स नहीं है, मतलब कोई कॉमन चीज नहीं है, तो आप डायरेक्ट सोल्व कर सकते हो। चलो मैं कर देता हूँ, इतना कर देता हूँ। ऑफ ले लिया और डिवाइड ले लिया, ऑफ और ब्रेसेज, ये दो चीज ले ली मैंने, क्लियर। पहले इनको देख लेते हैं। आप बताइए ये 5 डिवाइड बाई ये कितना होगा? 25 बच्चों, ये क्लियर। नहीं तो मैंने अभी जस्ट समझाया था कि आपको ध्यान कहाँ रखना है, आपको ध्यान केवल प्लस और माइनस पे रखना है, प्लस और माइनस पे ही ध्यान रखना है, बाकी सबको एक साथ भी ले सकते हो। कैसे देखिएगा, अगर मैं वैसे करूं तो वो कंसेप्ट भी समझ लो कि बैंकिंग सेक्टर के लोग कैसे करते हैं इनको। देखो आप बताइए, ये प्लस है, इसकी प्रायोरिटी कम है, एक ग्रुप यहां से तोड़ दो आप बच्चों, फिर ये पूरा कंप्लीट है, आप सबको पता है। दूसरा ग्रुप आपको यहां से टूट जाएगा, कहां से बच्चों? इस माइनस से टूट जाएगा, और बाकी ये एज it is. आप बताइए इस पूरे की पैकेट की वैल्यू एक साथ ले लेता हूं, इसमें भी बच्चों पहले ऑफ सोल होगा, ऑफ सोल होगा, फिर आपका डिवाइड सोल होगा, और फिर आपका मल्टीप्लाई सोल होगा बच्चों, क्लियर। तो यहाँ पर आइए, ये क्या बना? ये बना आपका 5, ये बना आपका 5 डिवाइड बाई 25 बच्चों, क्लियर। 5 डिवाइड बाई 25 और इंटू 2 बच्चों, ये क्लियर है, क्योंकि पहले ये सोल होगा, फिर ये सोल होगा, फिर मल्टीप्लाई सोल होगा, ऑफ फिर डिवाइड। तो बच्चों ऑफ सोल्व करेंगे तो 25 आएगा, 5 डिवाइड 25 इंटू 2, क्लियर। तो ये बन गया 5 और नीचे 25, पहले डिवाइड होगा तो 25, तो 1/5 इंटू 2, यानी कुल मिला के ये हो गया 2/5। बच्चों इस पूरे पैकेट की वैल्यू 2/5 आ गई। अब कोई कहे नहीं सर हम तो ऐसे सोल्व नहीं करेंगे, बिल्कुल सिंपल तरीके से सोल्व करेंगे, एक एक को लेंगे तो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो इधर, हाँ जी बच्चों, देखो बच्चों सबसे पहले आपको पता है ये हो गया, दूसरे नंबर पे क्या होगा? ऑफ, तो ऑफ ये ले लिया मैंने, एक ऑफ ये है और एक ऑफ ये है बच्चों, क्लियर। चलो सोल्व कर लेते हैं। 5 डिवाइड बाई 25 इंटू 2 plus 2 divide by बच्चों 4 इंटू 5 माइनस, बच्चों ब्रेसेस सोल्व करना है, कितना 3 आएगा। अब बच्चों इस ब्रेसेज में 3 आएगा, बाहर माइनस है तो -3 हो गया, डिवाइड बाई 6 इंटू 2। बच्चों यहां तक क्लियर। अब ओप तक सोल्व हो गया। अब क्या कर दो, डिवाइड, डिवाइड का पैकेट बना दो। डिवाइड का पैकेट बताइए, डिवाइड का एक पैकेट आपका ये है, एक पैकेट आपका ये है, एक पैकेट आपका ये है। बच्चों क्लियर, वैल्यू निकाल लेते हैं। 5 डिवाइड बाई 25 1/5 होता है बच्चों, 5 के नीचे 25 1/5 into 2 plus 2 divide by 4 1/2 into 5 बच्चों माइनस 3 डिवाइड बाई 6 1/2 इंटू 2। बच्चों क्लियर, यहां तक समझ में आ गया होगा। अब बच्चों ये क्या है, ये 2/5 है, मल्टीप्लाई करोगे आप, मल्टीप्लाई का पैकेट तैयार कीजिए, मल्टीप्लाई ये मल्टीप्लाई ये मल्टीप्लाई। बच्चों ये हो गया 2/5, ये हो गया बच्चों 5/2 और ये हो गया बच्चों 1। यहां तक क्लियर हो गया होगा। अब एक बार बताइए, इन दोनों को अगर मैं सोल्व करूं तो क्या हो जाएगा, या तो एक काम करो, ये 2.5 है, 2.5 में से एक गया 3/2 हो गया, तो 2/5 प्लस 3/2 सोल्व कर लो, ना तो एलसीएम ले लो एक साथ। अरे जैसे करना चाहो वैसे करो, इतना लो लेवल पे भी मत जाओ। आप बताइए ये 4 होगा, ये 15 होगा, ये 19/10 कितना आ जाएगा 1.9। ये 4 होगा, ये 15 होगा, नीचे 10 होगा, या एलसीएम ले लो, जैसे करना चाहो वैसे करो, प्लस माइनस में नीचे एलसीएम ले लो, जैसे आपकी मर्जी है वैसे कर लीजिए। 2/5 हो गया, ये 3/2 हो गया क्योंकि इसको 2.5 कहते हैं, इसमें से एक गया 3/2, ये 4, ये 15, कितना 19/10, 1.9। इसकी वैल्यू क्या आ गई 1.9। क्लियर बच्चों, समझ में आ जाना चाहिए यहाँ तक क्लियर। अब थोड़ा सा अपन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इस क्वेश्चन को देखिए आप, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों, फिर BODMAS के ऊपर आइए। BODMAS क्या कहता है, आप टेंशन मत लो, जब आपके 15 घंटे की क्लास कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद मैं आपको और बहुत सारी चीजें बताऊंगा, क्लियर। लेकिन अभी तो बेसिक से चल रहे अपन कि वाकई गुणा होता क्या है, मल्टीप्लाई होता क्या है, डिवाइड क्या होता है, ये कंसेप्ट समझा रहा हूं। यहाँ पर आइए, ब्रेसेज बच्चों, यहां से यहां तक की वैल्यू, यहां से यहां तक की वैल्यू पहले सोल्व होगी, अंदर गए तो फिर ब्रेसेज मिल गया बच्चों, ये वैल्यू सोल्व होगी, अंदर गए तो फिर ब्रेसेज मिल गया बच्चों, ये वैल्यू सोल्व होगी। अब ये पता चल गया देखने से कि ये तो बात की बात है, पहले ये सोल्व होगा, फिर ये पूरा सोल्व होगा और फिर ये सोल्व होगा। अब यहां पर बता दीजिए ये क्या है, आप रफ में भी ले सकते हो और ऐसे भी ले सकते हो। ये 1 प्लस 1/2 है क्योंकि पहले डिवाइड सोल्व होगा, ये बच्चों 3/2 हो गया, गौर से देखो कितना हो गया 3/2। अब बच्चों इस लाइन को उठा लीजिए, ये 1 प्लस 1 डिवाइड बाई 3/2 है, तो बच्चों जब इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये पलटी कर जाता है, आपको पता है पहले डिवाइड सोल्व होगा, तो 1 इंटू 2/3, तो ये 1 प्लस 2/3 है, तो बच्चों ये 5/3 हो जाएगा। कितना हो गया 5/3।
कहां से कहां तक हो गया ये 5/3, ये हो गया आपका 3/2, और यहां से यहां तक की जो वैल्यू है ये क्या हो गई बच्चों 5/3। यहां तक क्लियर हो गया होगा। अब चलिए अपन आगे बढ़ते हैं। ये इक्वेशन बनी 1 डिवाइड बाई बच्चों 1 + 1 डिवाइड बाई 5/3। मेरे हिसाब से यहां तक क्लियर। इतना क्वेश्चन बन गया, जो ये पूरा क्वेश्चन था वो इतना आ चुका है। अब बच्चों यहां पर आइए, मैं इसको सोल्व कर देता हूं, किसको, इस पोर्शन को। बच्चों ये क्या बना, तो ये है 3/5, 1 + 1 इंटू ये पलटी कराओ 3/5। अब देखो गौर से पता चल जाना चाहिए, 1 है पलटी करेगा 3/5 बनेगा, तो 1 डिवाइड बाई ये 1 + 3/5, बच्चों ये 5 + 3 8 हो गया, तो 1 डिवाइड बाई कितना हो गया 8/5, और बच्चों पलटी करके ये क्या हो गया 5/8, क्यों, क्योंकि मल्टीप्लाई होगा, इसका आंसर फाइनली क्या आ गया 5/8। क्लियर? हाँ जी बच्चों क्लियर। खुद भी करके देखना, एक दो बार करके देखोगे तो 100% आपके समझ में आएगा। नेक्स्ट चलते हैं अपन, देखिए देख लो ये क्वेश्चन आपका। नेक्स्ट चलते हैं अपन, इस क्वेश्चन को देखिए बच्चों। सबसे पहले क्या सोल्व होगा, तो वही BODMAS दिमाग में रखना है, काफी प्रैक्टिस हो चुकी है अब तो BODMAS आपको दिमाग में रखना है। तो बच्चों ब्रेसेज बोलिए, ब्रेसेज है क्या? बिल्कुल है, यहां से यहां तक का ब्रेसेज है। अब डायरेक्टली सोल्व करो इसको, कैसे सोल्व करोगे? ब्रेसेज के अंदर गए, फिर BODMAS देखना है, क्या ऑफ है क्या? बिल्कुल है बच्चों, क्लियर। फिर ऑफ के बाद क्या सोल्व होगा? डिवाइड। तो बच्चों अभी तक ये बना 4 + 4 इंटू 4 डिवाइड बाई कितना हो गया 16 माइनस 4 डिवाइड बाई 4 इंटू 4। बच्चों ये क्लियर हो गया होगा, ऑफ हो गया, ब्रेसेज हो गया, ऑफ हो गया। अब आ जाइए डिवाइड, इस ब्रेसेज की वैल्यू निकाल रहा हूं बच्चों, समझना। अब क्या सोल्व करना है, डिवाइड। डिवाइड में एक पैकेट ये बन गया बच्चों और एक पैकेट आपका ये बन गया, तो ये हो गया 4 + 4 इंटू बच्चों 1/4 हो गया ये, माइनस 4 डिवाइड बाई 4 कितना हो गया बच्चों 1। रिजल्ट लिखते चलो इंटू 4। अब बच्चों इसमें देखिए डिवाइड हो गया, अब इसमें मल्टीप्लाई आ जाएगी, मल्टीप्लाई का ये पैकेट और ये पैकेट है, तो 4 + 1 माइनस कितना 4, 4 4 खत्म 1, तो इस पूरे पैकेट की वैल्यू क्या आ गई 1। क्लियर बच्चों? अब क्वेश्चन क्या बचा, 2 into 3 divide by 2 of 3 into 2 divide by 1। बच्चों क्लियर? ये क्वेश्चन आपका बचा, ठीक है। अब बच्चों अपन क्या करते हैं, इसमें फिर BODMAS लगा देते हैं। तो BODMAS में पहले ऑफ सोल्व होगा, ऑफ तो 2 इंटू 3 डिवाइड बाई ये कितना 6 इंटू 2 डिवाइड बाई 1। बच्चों अब क्या सोल्व होगा, डिवाइड, डिवाइड ये भी है और ये भी है, बोलो 2 इंटू 1/2, 1/2 इंटू 2, बच्चों ये भी आ गया। अब मल्टीप्लाई सोल्व करना है, तीनों मल्टीप्लाई एक साथ, बच्चों 2 आ जाएगा, 2 2 खत्म, 2 आ जाएगा। तो इसका फाइनल आंसर कितना आ गया बच्चों 2।
कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन चाहे कितना भी बड़ा हो आप कर सकते हो, समझने की कोशिश करो। पहले ब्रेसेज एक वैल्यू देगा, फिर ब्रेसेज लग रहा है फाइनल हो गया, फिर देखो क्या क्या बच गया। ब्रेसेज में अगर एक वैल्यू है तो उसका कोई मतलब भी नहीं है बच्चों। क्लियर? समझ में आना चाहिए मैं क्या कह रहा हूं, कंसेप्चुअल बनो, किस तरीके से कर रहे हैं। <laughs> सीरियसली पढ़ाता हूं। अरे बच्चों ठीक है, सीरियसली पढ़ाना है, क्या बताऊं मैं आपको, ठीक है। हाँ जी, समझ आ गया होगा। नेक्स्ट यहाँ पर आइए, इस क्वेश्चन को देखो, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों। यहां से आइए, सबसे पहले आपके दिमाग में ये लाओ कि किस तरीके से इसको सोल्व करेंगे। बच्चों BODMAS दिमाग में लाइए, BODMAS क्लियर, बहुत आसान है, बहुत आसान है समझना। BODMAS दिमाग में लाइए। ब्रेसेज, एक ब्रेसेज तो यहां से अंत तक, दूसरा ब्रेसेज यहां से अंत तक, और एक ब्रेसेज इसके अंदर। बच्चों क्लियर? तो इन ब्रेसेज की वैल्यू निकाल लेते हैं सबसे पहले। बच्चों गौर से देखो, इसको क्या कहते हैं अपन, इसको कहते हैं ये दोनों मल्टीप्लाई होते हैं, 18 + 5 23, ये 23/6 है, ध्यान रखिए। 18 + 5 23/6 डिवाइड बाई 27 है, 2/7 है। ऑफ ये कितना है 6 7, ये 7/3 है। बच्चों इस पैकेट का मतलब ये है। अब बच्चों यहाँ पहले ये सोल्व होगा, ये सोल्व होगा तो आप खुद बता दीजिए क्या बनेगा। 7 से 7 खत्म, 2/3 बनेगा, 23 6। फिर बच्चों 2/3 डिवाइड है तो 3/2 बन जाएगा, और बच्चों ये 2 टाइम्स तो ये 23/4 बन जाएगा। मतलब इस पैकेट की जो वैल्यू है वो 23/4 है। और बच्चों यहां पर आइए, ये कितना है 14 और 6, 14 और 6 20, ये बच्चों 20/7 है, 14 + 6 20, ये दोनों मल्टीप्लाई होते हैं, ये जुड़ता है 20/7 है। ऑफ बच्चों इसका मतलब है 21, 20 + 1 21/5 डिवाइड बाई 2/3। इसके भी वैल्यू निकाल लेते हैं बच्चों। एक बार बताओ, पहले डिवाइड ऑफ सोल होगा, ऑफ सोल होगा तो आप बताइए दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा 20 और ये 3 और ये कितना 5, तो ये 12 हो जाएगा। ऊपर देखो ये 3 टाइम कटेगा, ये 4 टाइम कटेगा, कितना हो गया 12। देखो ये 4 बच्चों, ये चलो काट देता हूं, ये कितनी बार 4 टाइम्स और ये कितनी बार 3 टाइम्स। बच्चों क्लियर, ये 3 टाइम्स तो ये 12 हो जाएगा, पलटी करके 3/2, ये बच्चों 4 × 3 कितना हो गया 12। बच्चों इसकी वैल्यू 12 होगी, इसकी। अब बच्चों ये पैकेट पूरा सोल्व नहीं हुआ तो 12 इंटू 5/9 है ये बच्चों, ये 3 है, ये 4 है, तो ये 20/3 है। मतलब कुल मिला के ये बोल सकते हो 20/3 इस पूरे की वैल्यू है बच्चों, क्लियर। अब जो बच गया उसको ले लीजिए, ये 16/7, 16, ये 16 और 7 कितना हो गया 23/8 हो गया बच्चों। डिवाइड बाई इस पूरे पैकेट की वैल्यू 23/4 हो गई बच्चों, क्लियर। इनटू इस पूरे पैकेट की वैल्यू 20/3 हो गई। अब एक बार बता दीजिए क्या ये सब कुछ क्लियर है क्या? इस पैकेट की वैल्यू पूछे तो ये, इस पैकेट की वैल्यू पूछे तो ये, और ये ऑलरेडी है बच्चों। फिर डिवाइड पहले सोल्व होगा, ये लीजिए। अब बच्चों ये 23/8 है, जब मैं पलटी करवाता हूं तो 4/23 है। अब आना चाहिए बच्चों, काफी टाइम हो गया, ये हाफ, ये 20/3 है और बच्चों 10/3 इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया होगा। तो इस पूरी इक्वेशन के जो वैल्यू है वो 10/3 है। क्लियर समझ में आना चाहिए किस तरीके से कैसे मैं एक एक स्टेप आगे बढ़ रहा हूँ। हाँ जी बच्चों, इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन भी वायरल है। आपको फिर वही BODMAS के ऊपर लेके आना। BODMAS क्या होता है? अच्छा तुम सोच रहे होंगे सर इसमें फ्रैक्शनल वैल्यू यूज नहीं की, आ जाएगी जब मैं फ्रैक्शन पढ़ाऊंगा तो वो सब यूज कर लेंगे। पहले BODMAS का कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। तुम चाहते तो मैं एपी जीपी एचपी सब कुछ पढ़ा देता, लेकिन मतलब क्या है जब बच्चे को यही पता नहीं कि पहले मल्टीप्लाई सोल्व होता है, प्लस होता है या डिवाइड होता है। मेरा एक सिद्धांत है, मैं आपको फिर क्लियर कर देता हूँ। मैं बीएससी भी पढ़ाता हूँ, मैं एमएससी भी पढ़ाता हूँ, मैं मैथमेटिक्स में नेट भी पढ़ाता हूँ, जेआरएफ भी पढ़ाता हूँ, 11th 12th भी पढ़ाता हूँ। बच्चों मैथमेटिक्स की सबसे बड़ी कोचिंग है अंबिका क्लासेज। कुछ भी पढ़ो, फर्स्ट ग्रेड पढ़ो, सेकंड ग्रेड पढ़ो, बीएससी पढ़ो, एमएससी पढ़ो, बैंक की मैथ पढ़ो, ssc की मैथ पढ़ो, कोई भी तरीके की मैथ पढ़ लो। क्या मैं शुरू में आपको टफ नहीं, आपको पहले बेसिक कंसेप्ट क्लियर करो, फिर आप पढ़ लीजिए, खूब पढ़िए, कितने भी लेवल की मैथ पढ़िए। मैंने तो चैलेंज कर रखा है, किसी बुक का कोई भी क्वेश्चन लाइए, कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्टली ऑनलाइन पूछ सकते हो आप मेरे से, ठीक है। यहाँ पर आइए, इस क्वेश्चन में देखिए BODMAS बच्चों, बी ब्रेसेज, ब्रेसेज यहाँ से अंत तक है, ये लीजिए बच्चों, इसको सोल्व कर लेते हैं अपन, तो फिर ये एज it is रह जाएगा, ब्रेसेज को ही ले लेते हैं। अब देखो काफी टाइम हो चुका है, मैं डायरेक्ट यही सोल्व कर देता हूँ। आप बताइए, इसमें भी सबसे पहले डिवाइड सोल्व होगा बच्चों, 3 आएगा, 3 इंटू 3 बच्चों क्या आ जाएगा, 9 आएगा बच्चों, क्लियर। तो ये बन जाएगा 20 प्लस कितना 9, 9 क्यों आया, ये 3 इंटू 3 9 और माइनस कितना हो गया बच्चों 4। यहाँ तक क्लियर हो जाना चाहिए। ये एक पैकेट है, ये अलग पैकेट है, ये अलग है, तो टोटल कुल मिला के 25 हो गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये प्लस के है दोनों, ये माइनस का 25 हो गया बच्चों, ये 36 हो गया माइनस 2। अब इस 25 तो इसके अंदर है ना बच्चों, ये 25 तो इस बॉक्स के अंदर है, तो बॉक्स के अंदर 25 है एक तरीके से, और बच्चों प्लस 10। अब एक बार बताओ, इनके बीच में कुछ भी नहीं है तो क्या माना जाता है? मल्टीप्लाई माना जाता है। तो 36 माइनस 2 इंटू 25 की तरह है ये, और प्लस कितना 10। आप बताओ माइनस 16 होगा, प्लस होगा या मल्टीप्लाई होगा? मल्टीप्लाई। 36 माइनस 50 और प्लस कितना बच्चों 10, ये दोनों पॉजिटिव है, 46 हो गया, तो माइनस का 4 आंसर आ जाएगा। क्यों आएगा? क्योंकि ये दोनों पॉजिटिव है, तो 46 माइनस 50 और ये क्या आ जाएगा माइनस का 4। क्लियर कर लीजिए बच्चों। नेक्स्ट अपन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। ये क्वेश्चन भी आया हुआ है, ये सब सीजीएल के क्वेश्चन लिए मैंने, BODMAS में ssc में कौन कौन से क्वेश्चन अब तक आए हुए हैं। क्लियर? बहुत है बच्चों, BODMAS में कोई एंड थोड़ी है, लेकिन अभी जितना पढ़ाया उससे रिलेटेड चल रहा हूँ। फिर पॉइंट आएंगे वो ले लेंगे, फिर सर्ड्स में आएगा वो ले लेंगे, इंडिसेज में आएगा वो ले लेंगे, बहुत कुछ चलता रहेगा। लेकिन अभी तक बेसिक कंसेप्ट आपके सामने आना चाहिए, BODMAS होता क्या है। क्लियर बच्चों? यहाँ पर आइए, एक बार बताओ, सबसे पहले वही BODMAS दिमाग में लाइए, क्वेश्चन कैसे हो रहा है। बी का मतलब ब्रेसेज, ब्रेसेज यहां से हम तक है बच्चों, ये क्लियर हो गया होगा। चलो इसको मैं सोल्व कर देता हूं। ये 45, इसके अंदर भी ब्रेसेज है, 45 ये लो, डिवाइड बाई बच्चों ये कितना है 15, बच्चों 3 आ गया, इसकी वैल्यू कितनी आ गई 3, ये लीजिए 3 आ गया। अब बच्चों इसको लिखना चाहो तो ऐसे लिख दो, 24 प्लस 13 माइनस 5 इंटू हाफ ऑफ 10 और माइनस माइनस लग रहा है, अंदर 3 बना तो माइनस 3 हो गया। अब बच्चों ब्रेसेज हो गया, ऑफ ले आइए, ऑफ ये पूरा बन गया बच्चों। अब ऑफ बना बच्चों, और तो कोई ऑफ है नहीं, तो ये बना 20 13 माइनस 5 इंटू ये भी कितना 5 माइनस 3। अब बच्चों मल्टीप्लाई बना, ये लीजिए, और तो कोई मल्टीप्लाई है नहीं, ये 13 माइनस 25 माइनस 3। अब सब कुछ क्लियर हो गया होगा। ये 24 प्लस 13 तो प्लस का है और ये कितना 28 माइनस का है। क्लियर? तो ये तो कितना हो गया बच्चों, ये तो आपका 37 हो गया और ये 29 हो गया, इसका मतलब 8 आंसर आ जाए। या फिर ऐसे कर लो, 24 25 माइनस 1 माइनस 1, बच्चों क्लियर है, ये कितना हो गया माइनस 1 माइनस 4 और ये 13 माइनस 4, क्लियर। ये 9 आ रहा है सर, 9 आ रहा है, क्लियर बच्चों। क्यों? क्योंकि 37 है, ये 37 है, ये 37 है, 28 है, ये 9 प्लस का आ जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर कर लीजिए, क्लियर। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, आज के लिए लास्ट क्वेश्चन समझिए, BODMAS का लास्ट क्वेश्चन। कल अपन लेंगे डेसिमल फ्रैक्शन, और डेसिमल फ्रैक्शन का पूरा बेसिक कंसेप्ट समझाऊंगा। क्या BODMAS खत्म हो गया? नहीं सर, बहुत सारी चीजों में आएगा, सीरीज के अंदर आएगा, इनफाइनाइट सीरीज में आएगा, रेसिप्रोकल नंबर्स में आएगा, बहुत कुछ पढ़ाना बाकी है। केवल BODMAS होता क्या है ये समझाने की कोशिश की। आप बताइए BODMAS की अगर मैं बात करूं, सुनना बच्चों, सबसे पहले क्या सोल्व होगा? ब्रेसेज। ब्रेसेज कहां से कहां तक है, लाइए दिमाग में। आप बच्चों अब ये क्लियर कर लो, आपको ये मैंने सिखा दिया, सबसे पहले ब्रेसेज सोल्व होगा, बस इसकी वैल्यू लाके लिखनी है। बच्चों ये बताओ, ये ब्रेसेज सोल्व होगा, यहाँ पर 12 आएगा डिवाइड, ये ब्रेसेज सोल्व होगा 4, 2 का स्क्वायर कल बताएंगे आपको, 2 की पावर 2 कितना होता है 4, यानी 2 की पावर 2, 2 इंटू 2 क्या होगा बच्चों 4, 4 प्लस 2 कितना हो गया 6। बच्चों ये 12 डिवाइड बाई 6 बना, इसकी वैल्यू 2 आई, तो 6 प्लस 2 माइनस 2, बच्चों 6 आंसर आ जाएगा। क्लियर कर लीजिए ये टॉपिक फिनिश बच्चों। टॉपिक का नाम है BODMAS. Simplification मैंने स्टार्ट करवाया है, simplification मैंने स्टार्ट करवाया है, पहला टॉपिक BODMAS लिया है, बाकी के सारे टॉपिक।